आज हिंदू के पतन का सबसे बड़ा कारण है हमारे अपने ही हिंदू जो एक मुस्लिम बच्चा यदि मज़च जाता है तो कुरान भी पढ़ता है उसे उर्दो भी आती है और कृष्चन बच्चा यदि चर्च जाता है तो वो बाइबल भी पढ़ता है लेकिन हमारे पड़े भी है तो वो लाल कपड़े में लपेट कर एक कोने में पड़े हैं और जब इन लोगों को अधर कम्यूनिटी टार्गिट करती है तब यह लोग जवाब नहीं दे पाते और बहुत जल्दी कनवर्ट हो जाते हैं और जिन्होंने कभी सनातन धर्म के शास्त्र खोल कर भी नहीं देखे ऐसे लोग और उनके बच्चे खुद को हिंदू कहकर अपने धर्म शास्त्र पर उंगली उठाने लगते हैं सच तो यह है कि जो पड़ेगा ही नहीं वो जानेगा कैसे और जो जानेगा ही नहीं उसे आसानी से मुर्ख बनाया जा सकता है तो कि अपने बच प्रण चाहिए तो अपने शाफ्तरों की और लोटिए